Hi guys, welcome back to another session. मैं आभा भनोट लेकर आई हूं आपके लिए current affairs का एपिसोड नंबर 766। आज की तारीख है 2 सितंबर 2020। हमारे दो चैनल्स हैं, पिनेकल और फ्रंटियर आईएएस। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ये सेशन हर रोज सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है और वीडियो की एंड में आपसे क्विज के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। आपका पहला क्वेश्चन था, भारत को किस देश के साथ फीडे शतरंज ओलंपियाड का संयुक्त विजेता घोषित किया गया है? तो इसका सही जवाब था रूस। और आपका दूसरा क्वेश्चन था, दादा साहेब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव पुरस्कार 2021 में मरणोपरांत किसे सम्मानित किया जाएगा? तो इसका सही जवाब था सुशांत सिंह राजपूत। स्टार्ट करेंगे आज के सेशन के पहले क्वेश्चन के साथ। पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का हाल ही में निधन हो गया। उन्हें 2019 में किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो इसका सही जवाब है option number D, Bharat Ratna. 31 अगस्त 2020 को पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का कोविड 19 के लिए सकारात्मक परीक्षण के बाद 84 वर्ष की आयु में निधन हो गया। इस पर भारत सरकार ने 7 दिन के राजकीय शोक की घोषणा की है। उन्होंने 2012 और 2017 के बीच भारत के 13वें राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था। उन्होंने 2009 और 2012 के बीच केंद्रीय वित्त मंत्री के रूप में कार्य किया था। 2019 में उन्हें राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। श्री मुखर्जी ने 1982 से 84 में पहली बार वित्त मंत्री के रूप में कार्य किया था। इसके अलावा उन्हें 1980 में राज्यसभा के नेता के रूप में नामित किया गया था। वह श्रीमती इंदिरा गांधी के सबसे भरोसेमंद मंत्रियों में से एक थे। उन्हें 1991 में योजना आयोग के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया था। यहाँ पर फोटोग्राफ में देख सकते हैं। और एक क्विक रिवीजन की बात करें तो प्रणब मुखर्जी के साथ भारत रत्न 2019 के विजेता थे भूपेन हजारिका, भारतीय पार्श्व गायक, और नानाजी देशमुख, सामाजिक कार्यकर्ता। अगला प्रश्न है, भारत में किस महीने को पोषण माह के रूप में मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, सितंबर। 30 अगस्त 2020 को मासिक रेडियो प्रसारण कार्यक्रम मन की बात के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सितंबर 2020 को पोषण माह के रूप में मनाने की घोषणा की है।
यह महीना पूरे भारत में मनाया जाएगा ताकि सभी को पोषण के महत्व के बारे में शिक्षित किया जा सके। पोषण माह सितंबर 2018 और 2019 में पहले मनाया गया था। प्रत्येक जिले की फसलों और उनके पोषण मूल्य के बारे में जानकारी के साथ भारत का कृषि कोष तैयार किया जा रहा है। यहाँ पर एडिशनल इंफॉर्मेशन की बात करें तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी गर्भवती महिलाओं के लिए दो योजनाएं शुरू करने वाले हैं, वाई एस आर संपूर्ण पोषण और वाई एस आर संपूर्ण पोषण प्लस। इसका उद्देश्य बच्चों के साथ गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं के लिए पौष्टिक भोजन प्रदान करना है। अगला प्रश्न है, किस देश ने विश्व का सबसे बड़ा सोलर ट्री विकसित किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, भारत। विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत संचालित C S I R C M E R I ने दुनिया का सबसे बड़ा सौर ट्री विकसित किया है। सी एम ई I R केंद्रीय मैकेनिकल इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान दुर्गापुर पश्चिम बंगाल। सोलर ट्री को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि प्रत्येक सोलर फोटोवोल्टिक पैनल का अधिकतम एक्सपोजर हासिल किया जा सके। प्रत्येक पेड़ में कुल 35 सौर पीवी पैनल है। प्रत्येक पैनल में 330 वॉट बिजली की क्षमता है। सोलर ट्री की कीमत 7.5 लाख रुपए है। इच्छुक एमएसएमई अक्षय ऊर्जा आधारित ग्रिड विकसित करने के लिए प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा पीएम कुसुम के साथ गठबंधन कर सकते हैं। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस 8 सितंबर 2020 को पहली बार वर्ल्ड सोलर टेक्नोलॉजी समिट आयोजित करेगा। अगला प्रश्न है, यूरोपीय निवेश बैंक किस भारतीय शहर की पहली मेट्रो लाइन के निर्माण में साढ़े छह सौ मिलियन यूरो का निवेश करेगा? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, कानपुर। यूरोपीय निवेश बैंक ईआईबी ने कानपुर की पहली सिटी मेट्रो लाइन के निर्माण में साढ़े छह सौ मिलियन यूरो का निवेश करने का निर्णय लिया है। इस परियोजना का उद्देश्य शहर के कुछ तीन मिलियन लोगों को हरित, सुरक्षित, तेज और सस्ती सार्वजनिक परिवहन से लाभान्वित करना है। नई मेट्रो रेल प्रणाली उत्तर प्रदेश की इस औद्योगिक राजधानी में नए रोजगार और शिक्षा के अवसरों को अनलॉक करेगी। यह उत्तर प्रदेश में ईआईबी द्वारा समर्थित दूसरी मेट्रो रेल परियोजना है। ईआईबी ने साढ़े चार सौ मिलियन यूरो के निवेश के साथ लखनऊ मेट्रो रेल प्रणाली का भी समर्थन किया है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है लुक्समबर्ग में और इसके प्रेसिडेंट है वर्नर होयर।
बात करें उत्तर प्रदेश की तो इसकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है ताजमहल, फेमस डैम्स और रिवर में आता है रिहंद डैम, रिहंद नेशनल पार्क में आता है Dudhwa national park, tiger reserves में आता है अमनगढ़ टाइगर रिजर्व और पीलीभीत टाइगर रिजर्व। उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल और सीएम है योगी आदित्यनाथ। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 21 की पहली तिमाही में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत से घट गई है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी 23.9%। कोरोना वायरस महामारी के प्रकोप और उसकी रोकथाम के लिए लगाए गए लॉकडाउन से देश की पहले से नरम पड़ रही अर्थव्यवस्था पर और बुरा असर पड़ा है। चालू वित्त वर्ष 2020-21 में अप्रैल जून के दौरान अर्थव्यवस्था में 23.9% की अब तक की सबसे बड़ी तिमाही गिरावट आई है। इस दौरान कृषि को छोड़कर विनिर्माण, निर्माण और सेवा समेत सभी क्षेत्रों का प्रदर्शन खराब रहा है। दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था में इससे पहले जनवरी मार्च तिमाही में 3.1% और पिछले साल अप्रैल जून में 5.2% की वृद्धि हुई थी। तिमाही आंकड़े 1996 से जारी किए जा रहे हैं और उस समय से यह अब तक की सबसे बड़ी गिरावट है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो भारत के मुख्य सांख्यिकी विद है श्री प्रवीण श्रीवास्तव। अगला प्रश्न है, चन्ना पटना के खिलौने किस राज्य के जीआई उत्पाद हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, कर्नाटक। हाल ही में केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने घोषणा की है कि छात्रों को विभिन्न स्थानीय खिलौनों को विकसित करने और प्रोत्साहित करने के लिए उत्सव की थीम रूप में स्वदेशी खिलौना बनाने की शुरुआत की जाएगी। कर्नाटक में चन्नापटना, आंध्र प्रदेश में कोंडापल्ली, तमिलनाडु में तंजावुर, असम में धुबरी और उत्तर प्रदेश के वाराणसी खिलौना क्लस्टर के रूप में विकसित हो रहे हैं। चन्नापटना खिलौने एक विशेष रूप के लकड़ी के खिलौने और गुड़िया है जो कर्नाटक राज्य के चन्नापटना शहर में निर्मित होते हैं। यह पारंपरिक शिल्प एक भौगोलिक संकेत जीआई के रूप में संरक्षित है। इन खिलौनों की लोकप्रियता के परिणाम स्वरूप चन्नापटना को कर्नाटक के गोमबेगला ओरू खिलौना शहर के रूप में जाना जाता है। बात करें कर्नाटका की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है कृष्ण राजा सागर कावेरी, तुंगभद्रा डैम तुंगभद्रा और अलमाटी डैम कृष्णा। नेशनल पार्क्स में आता है Nagarhole national park, Anshi national park और बनरघट्टा नेशनल पार्क। कर्नाटका की कैपिटल है बेंगलुरु, गवर्नर है वाजूभाई वाला और सीएम है B S Yediyurappa. UNESCO world heritage sites में आता है हम्पी मॉन्यूमेंट्स और पत्तडकल मॉन्यूमेंट्स।
अगला प्रश्न है, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड सीबीडीटी के अध्यक्ष के रूप में किसका कार्यकाल छह महीने के लिए बढ़ा दिया गया है? तो इसका सही जवाब है option number B, Pramod C Modi. Cabinet की नियुक्ति समिति ने केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड सीबीडीटी के अध्यक्ष प्रमोद सी मोदी के कार्यकाल को छह महीने के लिए बढ़ाने की मंजूरी दे दी। उनका कार्यकाल 31 अगस्त 2020 को समाप्त होना था। मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति एसीसी ने 1 सितंबर 2020 से 28 फरवरी 2021 तक या अगले आदेशों तक जो भी पहले हो के साथ विस्तार को मंजूरी दे दी। मोदी ने 15 फरवरी 2019 को सीबीडीटी के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला था। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो controller and auditor general of India है जी सी मुर्मू। अगला प्रश्न है, formula one Belgium Grand Prix 2020 किसने जीती है? तो इसका सही जवाब है option number B, Lewis Hamilton. Mercedes rider Lewis Hamilton ने बेल्जियम में formula one Belgium Grand Prix 2020 का खिताब जीता है। यह सीजन की उनकी पांचवी जीत थी और उनके करियर की 89वीं जीत थी। अब वह माइकल शुमाकर के फॉर्मूला वन रिकॉर्ड से दो जीत पीछे हैं। वॉल्टेरी बोटास मर्सिडीज दूसरे स्थान पर और मैक्स वेस्टेपन रेड बुल तीसरे स्थान पर रहे। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स 2020 किसने जीती है? लुइस हैमिल्टन ने। अगला प्रश्न है, किस देश ने बहुपक्षीय सैन्य अभ्यास कावकाज 2020 से अपनी भागीदारी वापस ले ली है? तो इसका सही जवाब है option number D, Bharat. Bharat ने रूस में 15 से 26 सितंबर 2020 के बीच आयोजित होने वाली बहुपक्षीय सैन्य अभ्यास कावकाज 2020 से अपनी भागीदारी वापस ले ली है। रूस और भारत विशेषाधिकारी प्राप्त रणनीतिक साझेदार हैं। रूस के निमंत्रण पर भारत कई अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रमों में भाग ले रहा है। हालांकि कोविड 19 और इसके परिणामस्वरूप अभ्यास में कठिनाइयों के कारण भारत ने इस वर्ष कावकाज 2020 में दल नहीं भेजने का फैसला किया है। कावकाज 2020 दक्षिणी रूस के अस्त्राखान प्रांत में आयोजित किया जाएगा, जहां शंघाई सहयोग संगठन एससीओ और मध्य एशियाई देशों के सदस्य देश भाग लेंगे। इस अभ्यास में भाग लेने वाले अन्य देश चीन, Pakistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan, Mongolia, Syria, Iran, मिस्र, बेलारूस, तुर्की, आर्मेनिया और तुर्कमेनिस्तान है। बात करें रशिया की तो इसकी कैपिटल है मॉस्को, करेंसी है रशियन रूबल। अगला प्रश्न है, छठा अंतर्राष्ट्रीय सैन्य तकनीकी मंच आर्मी 2020 हाल ही में किस देश में आयोजित किया गया था? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, रूस। छठा अंतर्राष्ट्रीय सैन्य तकनीकी मंच मिलिट्री टेक्निकल फोरम आर्मी 2020 23 से 29 अगस्त 2020 के बीच रूस में आयोजित किया गया। इसे रूसी रक्षा मंत्रालय द्वारा आयोजित किया गया था और अंतर्राष्ट्रीय कांग्रेस और प्रदर्शनियों लिमिटेड द्वारा संचालित किया गया था। मंच के दौरान भारतीय पवेलियन का उद्घाटन सचिव रक्षा उत्पादन राजकुमार और रूस में भारतीय राजदूत डी बाला वेंकटेश वर्मा ने किया। फोरम ने वैश्विक सैन्य अधिकारियों, शोधकर्ताओं और रक्षा उद्योग के विशेषज्ञों के बीच हथियारों, सैन्य उपकरणों के डिजाइन, निर्माण और संचालन के बारे में चर्चा की। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो फॉर्मर प्रेसिडेंट प्रणब मुखर्जी, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, उन्हें 2019 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। न्यूट्रिशन मंथ और पोषण माह सितंबर में मनाया जाता है। World's largest solar tree India में बनाया गया है। यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक ने फर्स्ट मेट्रो लाइन के लिए कानपुर में साढ़े छह सौ मिलियन यूरो इन्वेस्ट किए हैं। India की जीडीपी 23.9% से घट गई है। चन्ना पटना टॉयज कर्नाटका के जीआई टैग्ड प्रोडक्ट्स हैं। सीबीडीटी चेयरमैन जिनका टेन्योर छह महीने के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है, प्रमोद सी मोदी का। F1 Belgium grand prix 2020 Lewis Hamilton ने जीती है। कावकास 2020 से India ने अपना पार्टिसिपेशन विड्रॉ कर लिया है। Sixth international military technical forum army 2020 Russia में ऑर्गेनाइज कराई गई है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का हाल ही में निधन हो गया, उन्हें 2019 में किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, भारत में किस महीने को पोषण माह के रूप में मनाया जाता है? और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Thank you so much.